इस साल के Union Budget ने सच में बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट किया है। अगर आप लोग रिटेल इन्वेस्टर्स के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के टैक्सेस को इंक्रीज करके 15% से 20% कर दिया है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के टैक्सेस को भी इंक्रीज किया है 10% से 12.5%। और इवन अगर आप लोग फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पर भी आपके लिए बहुत बड़ी खबर है। फ्यूचर एंड ऑप्शंस में लगने वाले एसटीटी के अमाउंट को इंक्रीज कर दिया है। अब फ्यूचर एंड ऑप्शंस की ट्रेडिंग पर लगने वाले एसटीटी के अमाउंट को 0.02% और 0.01% कर दिया गया है। और होगा ये कि आप लोग ना तो शॉर्ट टर्म से पैसे कमा सकते हैं ना लॉन्ग टर्म से पैसे कमा सकते हैं। और अगर आप लोग फ्यूचर एंड ऑप्शंस की ट्रेडिंग करते हैं तो एसटीटी के अमाउंट के बढ़ने की वजह से आपका फ्यूचर एंड ऑप्शन के ट्रेडिंग का प्रॉफिट भी काफी कम होगा, क्योंकि चार्जेस के इंक्रीज होने की वजह से आपका कॉस्ट बढ़ जाएगा। अब देखो, फाइनेंस मिनिस्टर ने इतने सारे टैक्सेस के बढ़ाने के अप्रोच को लाया है तो इसके पीछे का रीजन भी कुछ ना कुछ होगा, क्योंकि अगर आप लोग 3-4 साल पहले के टाइम पीरियड से अब तक के टाइम पीरियड में देखेंगे तो stock market में काफी ज्यादा रैली आई है, इन्वेस्टर्स को काफी ज्यादा प्रॉफिट हुए हैं। और अगर आप लोग पास्ट budget में देखेंगे तो पास्ट budget में इन सारे टैक्सेस को लेकर कोई भी ज्यादा डिस्कशन नहीं किया गया था। पहले क्या होता था कि सिगरेट्स के ऊपर टैक्सेस को बढ़ाया जाता था और सिगरेट्स के कंजप्शन को कम करने की कोशिश की जाती थी, लेकिन इस बार का स्टेप सबसे ज्यादा बड़ा है। अब देखो, कोरोना वायरस पैंडेमिक के बाद से stock market की जो ग्रोथ है वो काफी ज्यादा फिनोमिनल रही है, एक्सपेक्टेशन से ज्यादा परफॉर्म किया है stock market की परफॉर्मेंस ने, और इसकी वजह से इकोनॉमी का बैलेंस काफी हद तक खराब होते जा रहा था। अगर आप लोग बैंक डिपॉजिट और stock market इन्वेस्टमेंट्स को कंपेयर करेंगे तो stock market इन्वेस्टमेंट्स ने पिछले 3-4 सालों में काफी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है एज कंपेयर टू बैंक्स की एफडी। और इसकी वजह से हुआ क्या कि market में जितने भी बैंक्स थे वहां पर एफडीज करना लोगों ने कम कर दिया, बैंक्स में पैसा रखना कम कर दिया, stock market में अपने इन्वेस्टमेंट के स्टेक को बढ़ाने लगे। अब देखो, बैंक में पैसे ना आने का मतलब यह है कि बैंक के सामने बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी इंडस्ट्रियल लोन की डिमांड को फुलफिल करने के लिए, क्योंकि जब तक बैंक के पास पैसा आएगा नहीं बैंक पैसा दे कैसे सकती है। तो stock market की वैल्यू ग्रो करते जा रही थी और बैंक के डिपॉजिट्स की वैल्यूज कम होते जा रही थी। इसकी वजह से market में काफी हद तक डिसबैलेंस क्रिएट हो सकता था। और अगर इस टफ सिचुएशन से डील करनी थी तो यहाँ पर दो ही चीजें थी, या तो बैंक के इंटरेस्ट रेट्स को इंक्रीज किया जाए या तो stock market में इन्वेस्टमेंट करने वालों को डिस्करेज किया जाए। देखो, अगर बैंक के इंटरेस्ट रेट्स को हाइक किया जाता तो ये बैंक के लिए काफी ज्यादा डिसअपॉइंटिंग होता, क्योंकि अगर बैंक का फंड्स को एक्विजिशन करने का कॉस्ट बढ़ जाएगा तो फंड्स का एक्विजिशन का कॉस्ट बढ़ने की वजह से बैंक को बोरोविंग्स का कॉस्ट भी ज्यादा रखना पड़ेगा। अगर आसान भाषा में कहा जाए तो किसी चीज का कॉस्ट प्राइस ज्यादा है तो सेलिंग प्राइस भी ज्यादा होगा। मतलब कि बैंक्स को अगर हायर इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है फंड्स को इकट्ठा करने के लिए, तो जब बैंक्स लोन ग्रांट करेगी तो बैंक्स को हायर इंटरेस्ट रेट्स चार्ज करने पड़ेंगे। तो इसी के रीजन की वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने टैक्सेस के अमाउंट को इंक्रीज किया है। लेकिन मेरा पर्सनल Opinion भी यही कहता है कि अगर टैक्सेस को बढ़ाया जाना चाहिए था तो कहीं एक जगह पर बढ़ाया जाना चाहिए था। हर जगह से गवर्नमेंट ऐसे ही टैक्सेस बढ़ाती रही तो इन्वेस्टर्स के पास बचेगा क्या। और अगर टैक्सेशन की बात कर रहे हैं तो एक और इंपॉर्टेंट चीज है जिसके बारे में आपको पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखो, market में जितने भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हैं जहां पर आपको पहले इंडेक्सेशन का बेनिफिट मिलता था, फिर चाहे वो गोल्ड हो, फिर चाहे वो प्रॉपर्टी हो, रियल एस्टेट हो या कोई भी ऐसा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो जहां पर इंडेक्सेशन का बेनिफिट होता था, उन सभी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस पर आपको लगेगा 12.5% का टैक्स, जो कि पहले लगता था 20% का। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि इंडेक्सेशन का बेनिफिट हटा दिया गया है। इंडेक्सेशन के बेनिफिट में क्या होता था कि आपके प्राइस को इन्फ्लेशन के रेट के साथ एडजस्ट किया जाता था। लेट्स से आपने कोई 10 लाख रुपए में 10 साल पहले कोई प्रॉपर्टी परचेज की थी और आज उसकी वैल्यू 1 करोड़ रुपए हो गई है और आप उस प्रॉपर्टी को सेल करते हैं तो आपको जो टैक्स पे करना पड़ता था पहले वो 10 लाख के इंडेक्सेशन कॉस्ट को माइनस करके जो आपको प्रॉफिट हुआ है उसके ऊपर आपको टैक्स पे करना पड़ता था। लेट्स अज्यूम के इंडेक्सेशन का रूल अप्लाई करने के बाद आपका जो कॉस्ट है वो निकल कर आया 80 लैक्स का और आपने इस प्रॉपर्टी को 1 करोड़ में बेची है, मतलब कि आपको 20 लैक्स का बेनिफिट हुआ है। तो इन 20 लैक्स पर आपको 20% का टैक्स पे करना पड़ता था इंडेक्सेशन के बेनिफिट में। लेकिन अब से इंडेक्सेशन का बेनिफिट हटा दिया गया है और टैक्स के अमाउंट को कम कर दिया गया है। तो इससे होगा क्या कि आपने जो 10 साल पहले 10 लाख रुपए में प्रॉपर्टी परचेज की थी उस प्रॉपर्टी को अगर आप लोग आज बेचेंगे 1 करोड़ रुपीस में, आपको 12.5% का टैक्स कितने अमाउंट पे देना पड़ेगा? ना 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 ना, यहाँ पर कोई भी इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। तो आपको जो टैक्स पे करना पड़ेगा उसका अमाउंट निकल कर आएगा 1 करोड़ माइनस 10 लाख रुपीस, मतलब कि 90 लाख रुपीस के अमाउंट पर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। सेम चीज होने वाली है गोल्ड में भी। अगर आपने आज से 5 या 10 साल पहले गोल्ड को 10,000 रुपीज में परचेज किया है और आज 50,000 रुपए में सेल कर रहे हैं तो इंडेक्सेशन का बेनिफिट ना मिलने की वजह से आपको आपके कैपिटल गेन्स पर 12.5% का टैक्स पे करना पड़ेगा, वो भी 40,000 के अमाउंट पर। और इसके बाद अगर टैक्स स्ट्रक्चर की बात की जाए तो टैक्स स्ट्रक्चर में भी ज्यादातर चेंजेस नहीं किए गए हैं। अगर आपकी इनकम 6 टू 7 लाख के बीच में है तब आपको 5% टैक्स की सेविंग होगी और अगर आपकी इनकम 12 लाख के आसपास है तब यहाँ पर आपकी इनकम पर 5% का टैक्स में छूट मिलेगा। नो डाउट स्टैंडर्ड डिडक्शन के अमाउंट को 50,000 से 75,000 कर दिया गया है, 25,000 इंक्रीज कर दिया है। अगर सीनियर सिटीजन्स की बात की जाए तो सीनियर सिटीजन्स के लिए जो प्रोसीजर पहले 15,000 का था वहां पर भी 10,000 इंक्रीज करके 25,000 कर दिया गया है। ओवरऑल अगर आप लोग लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के टैक्स के एग्जम्पशन को देखेंगे तो पहले ये टैक्स का एग्जम्पशन था 1 लाख रुपीस का, लेकिन अब इस टैक्स के एग्जम्पशन को 1,25,000 का कर दिया गया है। मतलब कि ये तो केक पर चेरी वाली बात हो गई। तो overall as a retail investors आपके ऊपर हैवी बर्डन आ चुका है। अगर आप लोग शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको 20% का टैक्स पे करना पड़ेगा और अगर आप लोग अपनी इन्वेस्टमेंट को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तब यहाँ पर आपको 12.5% का टैक्स पे करना पड़ेगा, वो भी इंडेक्सेशन के बेनिफिट के बिना। आई पर्सनली बिलीव कि this is not a budget which we are expecting. Middle class के लोगों के लिए यहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होने वाली हैं, लेकिन अगर आप लोग दूसरी साइड में देखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं। स्टार्टअप के एंजल इन्वेस्टर्स पर टैक्सेशन के अमाउंट को जीरो कर दिया है। पहले startups and small scale business में इन्वेस्टमेंट करने वालों को टैक्स पे करना पड़ता था, लेकिन अब से इस टैक्स को रिमूव कर दिया है, तो स्टार्टअप्स के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल है। इसके अलावा कॉर्पोरेट्स इंडियन मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते थे, वहां पर कॉर्पोरेट्स को 40% का टैक्स पे करना पड़ता था, लेकिन अब इस टैक्स के अमाउंट को कम करके 35% कर दिया गया है। ऑल्दो इस टैक्स अमाउंट को ज्यादा कम नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी यहाँ पर कम मतलब कम तो किया है। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात की जाए तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर काफी ज्यादा फोकस किया गया है, बड़े बड़े अमाउंट का इन्वेस्टमेंट किया गया है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के लिए। और अगर आप लोग ध्यान से सिचुएशन को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस budget के टोटल का 3.44% का लोकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए रखा गया है और यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को सपोर्ट किया गया है। अब लोअर मिडिल क्लास के लिए भी काफी सारी स्कीम्स लाई गई हैं, जहां पर government of India employment opportunities को जनरेट करेगी। अपने गवर्नमेंट स्कीम के थ्रू वुमन एम्पावरमेंट को भी काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट दिखा और गवर्नमेंट स्कीम्स के थ्रू वुमन एम्पावरमेंट के लिए भी काफी सारी कुछ चीजें करने वाले हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस साल के budget में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च की हैं, जहां पर मेजोरिटी इन्वेस्टमेंट इस पोर्शन में किया गया है। और करंटली market में जितने भी ग्रेजुएट और शिक्षित लोग हैं जिन्हें जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं मिली हैं, उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट की जाएगी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऐसी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करने के लिए कुछ सर्टेन अमाउंट का पेमेंट अपनी तरफ से भी करेगी। इसके अलावा अगर आप लोग देखेंगे तो करंटली इंडिया के बहुत सारे स्टेट्स में बहुत सारी नेचुरल क्लाइमेटीज की वजह से प्रॉब्लम्स आई थी, बाढ़ आई थी, बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को नुकसान पहुंचा है। और तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यह भी कहा है कि इन सारे स्टेट्स के प्रॉब्लम्स के साथ डील करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन्हें भी सपोर्ट करेगी। लेकिन अभी तक ये स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट किस तरीके से सपोर्ट करेगी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किस तरीके से इन सारे स्टेट्स को हेल्प करने वाली है, इस चीज का खुलासा अभी तक नहीं किया गया है। इसके अलावा अगर आप लोग बिहार एंड आंध्र प्रदेश को देखेंगे तो यहाँ पर बिहार एंड आंध्र प्रदेश के लिए स्पेसिफिक प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया गया है। अब इसके पीछे का रीजन ये भी माना जाता है कि करंटली जो गवर्नमेंट फॉर्म की गई है वो एनडीए की गवर्नमेंट है और इलेक्शंस के बाद इस साल की गवर्नमेंट को फॉर्म करने के लिए नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू जी ने भी काफी ज्यादा सपोर्ट किया है। और यकीन मानिए मेरा पर्सपेक्टिव भी यही है इस मामले में जो आपका है। तो इस साल के budget में काफी सारी चीजें ऐसी हैं जिसकी तारीफ की जानी चाहिए, लेकिन इस साल के budget में जो टैक्सेशन और रिलीफ पॉलिसीज को इंप्लीमेंट किया गया है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के पर्सपेक्टिव से और वो रिटेल इन्वेस्टर्स के लाइफ के हिसाब से काफी ज्यादा खराब हैं। इन्वेस्टर्स की एक्सपेक्टेशन ये थी कि टैक्सेशन के अमाउंट को कम किया जाएगा, लेकिन टैक्सेशन के अमाउंट का इंक्रीज करने के बाद से रिटेल इन्वेस्टर्स ट्रैप्ड हो गए हैं और रिटेल इन्वेस्टर्स करंटली बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में हैं। I think government of India को एक बार फिर से सोचना चाहिए और रिफॉर्म्स को चेंज करना चाहिए।